नमस्कार, मैं डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं के दाखिले संबंधित जानकारी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। जी हाँ, कक्षा दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के दाखिले संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ, क्योंकि हज़ारों की संख्या में आ रहे कमेंट्स का जवाब लिखकर दे पाना मेरे लिए संभव नहीं है। इसीलिए ज़्यादातर जो सवाल कक्षा दूसरी और से ऊपर की कक्षाओं के संबंध में मुझसे पूछे गए हैं, दाखिले के संबंध में मुझसे पूछे गए हैं, वह आज की वीडियो के माध्यम से मैं उनके जवाब देने जा रही हूँ। सबसे पहला सवाल जो पूछा जा रहा है कि फॉर्म कब निकल सकते हैं, तो मैं आपको कहना चाहूँगी कि अभी तक केंद्रीय विद्यालय संगठन ने कक्षा दूसरी और से ऊपर की कक्षाओं के फॉर्म कब कब से निकलने हैं इस संबंध में कोई भी जानकारी नहीं दी है। हालांकि कक्षा पहली के ऑनलाइन फॉर्म के बारे में 28 फरवरी तारीख की घोषणा कर दी गई है, लेकिन ऑफलाइन माध्यम से जो दाखिले होते हैं कक्षा दूसरी और से ऊपर की कक्षाओं के, उनके बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। लेकिन मुझे लगता है कि अप्रैल के महीने में, अप्रैल के महीने में कक्षा दूसरी और से ऊपर की कक्षाओं के ऑफलाइन फॉर्म निकल जाएंगे। इस संबंध में यदि मुझे कोई भी जानकारी प्राप्त हुई वह मैं आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। आज का दूसरा सवाल कि कितने फॉर्म भरे जा सकते हैं, तो मैं आपको कहना चाहूँगी कि कोई भी ऐसी आ, सीमा नहीं होती है, कोई भी ऐसी लिमिट नहीं होती है कि आप इतने ही फॉर्म भरेंगे। कक्षा दूसरी और से ऊपर की कक्षाओं के या कितने भी फॉर्म आप भर सकते हैं। आपके घर के पास जितने भी केंद्रीय विद्यालय हैं, आपको पता करना होगा कि उनमें कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं में सीट्स खाली है कि नहीं। मुख्यतः आपको यह पता करना होगा कि उस कक्षा में सीट खाली है कि नहीं जिसमें आप अपने बच्चे का दाखिला करवाना चाहते हैं। अगर सीट खाली है तो आप भर दीजिए। अगर आपके घर के पास पांच केंद्रीय विद्यालय हैं, पांचों में सीट खाली है तो पांचों में भर दीजिए, तीन में सीट खाली है तीन में भर दीजिए, एक में सीट खाली है एक में भर दीजिए। कहने का मतलब यह है कि कोई भी ऐसी कैप नहीं है, कोई भी ऐसी लिमिट नहीं है कि इतने ही भर सकते हैं। आप जितने चाहे कक्षा दूसरी और से ऊपर की कक्षाओं के अपने बच्चों के लिए फॉर्म भर सकते हैं, ऑफलाइन फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन बशर्ते स्कूल में उस कक्षा में सीट खाली हो जिसमें आप अपने बच्चे का दाखिला करवाना चाहते हैं। तीसरा सवाल, कौन से कागजात की ज़रूरत पड़ेगी? देखिए, मुख्यतः जिन कागजातों की ज़रूरत पड़ेगी वह है बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट, जिसमें बच्चे का नाम हो, बच्चे के नाम की स्पेलिंग सही हो। दूसरे कागजात की ज़रूरत पड़ेगी माता-पिता के नाम के निवास प्रमाण पत्र की, यानी कि पेरेंट्स के नाम पर हो रेजिडेंस प्रूफ, एड्रेस प्रूफ। और तीसरा जो आपको चाहिए होगा, बच्चे की फोटोग्राफ चाहिए होगी, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। और आप में से बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि टीसी की ज़रूरत पड़ेगी। टीसी की ज़रूरत कक्षा दूसरी से कक्षा आठवीं के दाखिलों में तो नहीं पड़ेगी, लेकिन नौवीं और उससे ऊपर की कक्षाओं में टीसी की ज़रूरत पड़ेगी। और क्योंकि नौवीं और उससे ऊपर की कक्षाओं में टीसी दिया जाता है, तो अगर नौवीं और उससे ऊपर की कक्षाओं में बच्चों का बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो वह बिना बर्थ सर्टिफिकेट के भी उनका दाखिला हो सकता है। इसीलिए कक्षा पहली से आठवीं में बर्थ सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, लेकिन नौवीं से बारहवीं दाखिले क्योंकि बिना टीसी के नहीं होंगे, इसलिए वहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट में छूट दी जाती है। टीसी की छूट कक्षा दूसरी से आठवीं में दी जाती है। साथ ही आपको देना होगा बच्चे का जो एक सर्टिफिकेट होगा। कोई ऐसी अगर बच्चा किसी स्पेशल कैटेगरी को बिलोंग करता है, यानी कि वह S C, S T, O B C non creamy layer या फिर सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी से बच्ची है, या फिर बच्चा ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से income certificate, B P L certificate, माता पिता सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं या स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, तो service certificate, died in honour certificate भी उन पेरेंट्स के नाम का होता है जो जिनके माता पिता अपने इस कार्यकाल में, सेवा कार्यकाल में जिनकी दे, जिनका देहांत हो गया होता है। तो ऐसे कोई भी ऐसी कैटेगरी जिसका लाभ आपको मिल सकता है दाखिले में, उसका सर्टिफिकेट आपको चाहिए होता है। तो फिर से मैं एक बार कागजात बता देती हूँ, कोई कन्फ्यूजन ना हो। पहला कागजात बर्थ सर्टिफिकेट, दूसरा एड्रेस प्रूफ जो माता पिता के नाम का होना चाहिए, तीसरा बच्चे की पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, चौथा टीसी उन बच्चों के लिए जिनका दाखिला नौवीं और उससे ऊपर की कक्षाओं में हो रहा है, और आपका वह सर्टिफिकेट जिससे आप किस कैटेगरी में हैं वह सिद्ध हो रहा हो। अगर आप जनरल कैटेगरी के तहत हैं तो जनरल कैटेगरी सिद्ध करने का कोई भी सर्टिफिकेट नहीं होता, ऐसे में कैटेगरी से संबंधित कोई भी सर्टिफिकेट आपको नहीं देना होगा। आज का चौथा सवाल कि फॉर्म खरीदने के पैसे लगेंगे, तो ऐसा सवाल बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं, खासकर वह लोग जो पहली बार केंद्रीय विद्यालय में फॉर्म भरने जा रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगी केंद्रीय विद्यालय में फॉर्म भरने के कभी भी पैसे नहीं लगते हैं, तो आपको फॉर्म भरने का किसी प्रकार का पैसा नहीं देना होगा, फॉर्म भरना निःशुल्क होता है। आज का आखिरी सवाल, क्या सामान्य श्रेणी के बच्चों का दाखिला केंद्रीय विद्यालय में हो सकता है? तो उसका जवाब है जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है। और पिछले सालों में भी कई सालों में हज़ारों की संख्या में बच्चों ने केंद्रीय विद्यालय में दाखिला लिया है जो सामान्य श्रेणी के हैं, और इस साल भी उन्हें मिलेगा और आने आगे आने वाले सालों में भी मिलेगा। हालांकि केंद्रीय विद्यालय का एक प्रायोरिटी सिस्टम होता है, एक ऐसा दाखिले की प्रक्रिया होती है जिसमें कुछ कैटेगरीज के बच्चों को प्राथमिकता दी जाती है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि सामान्य श्रेणी के बच्चों का दाखिला ना हो। हर साल सामान्य श्रेणी के हज़ारों बच्चों का दाखिला दाखिला केंद्रीय विद्यालय में होता है। उम्मीद करती हूँ इन सवालों के जवाब से कहीं ना कहीं आपको केंद्रीय विद्यालय दाखिला प्रक्रिया के बारे में बेहतर जानकारी प्राप्त हुई होगी। फिर भी आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है, शंका है, तो नीचे लिखे कमेंट सेक्शन के माध्यम से मुझे बताएं। आपके सवालों के जवाब पर आधारित वीडियो मैं जल्द लेकर आऊँगी। अब मुझे डॉक्टर श्रद्धा वशिष्ठ को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।